नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. Diabetes के पेशेंट हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि क्या खाए और क्या ना खाए, और अगर एलोपैथी, आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो कई बार डॉक्टर्स की बातें सुन के वो और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं अपने खान पान को लेकर। इसलिए The Health Show में आज हम Dr Rajeev Kurele जी से जानेंगे कि diabetes के पेशेंट को क्या-क्या खाना है और क्या-क्या छोड़ना है और खाते वक्त किन-किन बातों का एहतियात रखना है ताकि आपका diabetes नेचुरली बिना दवाइयों के ही कंट्रोल हो जाए। सर, आपको मेरा प्रणाम।
नमस्कार हिमांशु जी।
सर, diabetes को कैसे नेचुरली कंट्रोल करें और खान पान में क्या ध्यान रखने की ज़रूरत है, उससे पहले आप ये बताइए कि diabetes इतना कॉमन क्यों है?
Diabetes जिसको कि diabetes मेलाइटस के नाम से जानते हैं, टाइप वन और टाइप टू में ये होता है।
हम्म।
ये कॉमन इसलिए क्योंकि हमारे खान पान से संबंधित है, हमारी जीवन शैली से संबंधित है, हमारे डेली के व्यवहार से संबंधित है।
हम्म।
इसीलिए diabetes जो है आज सबसे बड़ा, आज इंडिया कैपिटल हो रहा है सारी दुनिया में। और diabetes जो है हमारे आहार विहार और औषधियाँ इनके द्वारा जो है नियंत्रण में किया जा सकता है। और diabetes के जो सामान्य लक्षण हैं जिनमें कि हमें बहुत ज़्यादा भूख लगना, बहुत ज़्यादा प्यास लगना, स्वेटिंग होना, है, ओज का क्षय होना, कमजोरी होना, वीकनेस होना। और diabetes का विशेष लक्षण ये है एकाएक एकदम से आपका वेट फॉल होने लगता है, वजन गिरने लगता है।
हम्म।
इनसे हम पहचान सकते हैं इनिशियल ये लक्षण है, हाथ पैर सुन्न होने लगते हैं, तो धीरे धीरे बॉडी का ग्रेस ख़त्म हो जाता है।
हम्म।
और इस ग्रेस को जो बनाने वाले फैक्टर हैं वो हमारे खाने की पद्धति है, हमारा भोजन है, हमारा खान पान है, ये सब बदल गया है, प्रदूषित हो गया है, दूषित हो गया है। तो इसीलिए diabetes जो है एक आम बीमारी है, एक जीवन शैली से संबंधित बीमारी है और हर व्यक्ति इससे कहीं ना कहीं प्रभावित है।
सर, diabetes पे हमने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, इसलिए diabetes के बारे में और ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे और डायरेक्ट बात करेंगे कि diabetes के पेशेंट को खाते वक्त और अपना फूड चुनते वक्त किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यानी कि कौन सी चीज़ें खाएं और कौन सी चीज़ों का परहेज किया जाए।
Diabetes के लिए महर्षि चरक हैं जिन्होंने बहुत ही सुंदर एक श्लोक में लिखा है, वो कारण भी हैं और उनका निदान परिवर्जन करके कैसे चिकित्सा करते हैं, एक ही श्लोक में सारी बात मैं कहता हूँ।
हम्म।
आशा सुखम स्वप्न सुखम दधीनी गुण विकृतम चा नवान्न पानम कपकृत हेतु सर्वम। ये प्रमेह के सामान्य निदान है, सामान्य कारण है और इन्हीं को हमें दूर करना है। इन्हीं में क्या खाएं क्या ना खाएं, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं।
हम्म।
जैसे आशा सुखम माने सेडेंट्री लाइफ, अपने लाइफ में सेडेंट्री नहीं रहना है, अपने कुर्सियों पे ज़्यादा नहीं बैठना है और अगर बैठ रहे हैं तो उस समय एक्टिव और मूवमेंट मोड में बैठना है। इसी तरह स्वप्न सुखम अर्थात दिन में नहीं सोना है, गलत तरीके से नहीं सोने, सोने का जो एक नियत काल है उस पर सोना है, भरपूर स्लीप लेनी है, ये भी बहुत बड़ा कारण है।
हम्म।
इसके अलावा दही जो है, दही जो आम व्यक्ति के अंदर धारणा होती है कि दही शायद diabetes में अच्छा होता है, लेकिन हमारे यहाँ दही और दही से बने प्रोडक्ट यानी कि डेयरी प्रोडक्ट सभी स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड हैं।
हम्म।
अगर diabetes में अगर आप इनको ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप diabetes की तरफ एक कदम बढ़ा रहे हैं। और अगर दूध भी अगर पथ्य रूप में लेना है तो मलाई को उतार के दूध को लेना चाहिए, तो अदरवाइज़ हमने डेयरी प्रोडक्ट को टोटली अवॉइड करना चाहिए, चाहे वो पनीर हो चाहे वो दही हो।
हम्म।
और दही के लिए स्पेशली लिखा है दधीनी, फिर लिखा है इन्होंने गुड़ वैकृतम चा, गुड़ माने स्वीट प्रोडक्ट। स्वीट प्रोडक्ट आजकल तो जो है नए फैशन में मिठाई के बदले चॉकलेट हो जाए, कुछ मीठा हो जाए, तो मीठा के माने गुड़, मीठा के माने शहद।
हम्म।
बस diabetes वाले को ये बिल्कुल थंब रूल याद रख लेना चाहिए, मीठा माने गुड़, मीठा माने शहद।
हम्म।
इसके अलावा मीठे को आप अवॉइड करें और नेचुरल जितना भी हमारे फ्रूट से आता है उसको ही लें। एक और भी बड़ी धारणा और भ्रांति है कि फलों को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो इसमें मेरा ये कहना है कि जिसका लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स हो ऐसे फ्रूट को हमें चयन करना चाहिए।
हम्म।
जैसे कुछ फ्रूट होते हैं जिनका हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, जैसे कि आपका शरीफा है, जैसे कि आपका चीकू है, जैसे कि आपका जो है केला है, जैसे कि आपका जो है आम है।
हम्म।
तो ऐसे जो आपके जो फ्रूट हैं इनको हमने अवॉइड करना चाहिए। चीकू है, लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स के फ्रूट को हमें लेना चाहिए,
सर यानी कि जो फ्रूट ज़्यादा मीठे हैं बहुत ज़्यादा।
मीठे हैं उनको हमने अवॉइड करना चाहिए। और कुछ और चीज़ें हैं जैसे कि नवा अन्नपान। आज अगर आप देखें चाहे वो मोटापा हो चाहे diabetes हो, इसको आयुर्वेद में अनुषंगी व्याधि कहा गया, अर्थात इस व्याधि के साथ साथ कुछ और एडिशनल व्याधियाँ होती हैं, एक तरह से ये सिंड्रोम है, व्याधि, कई सारे व्याधियों के लक्षण आते हैं। तो इनका सबका कारण वही है कि हमने जो है जो आशा सुखम स्वप्न सुखम, ये मोटापे के भी कारण है।
हम्म।
और नया अन्नपान, तो जो भी अन्न आता है अगर आप नया अन्न खाते हैं तो सुपाच्य नहीं होता है, पचने के लिए उससे शरीर को ऊर्जा लगानी पड़ती है।
हम्म।
तो इसके लिए जो है आप अगर अन्न को अगर रख के होल्ड कर देंगे, जैसे ही आपका नया, नया अन्न आता है उसको छः महीने के लिए आप hold by stand by mode में रख दें, सुरक्षित ढक के उसको कवर अप करके, तो वो काल प्रभाव से वो लघु हो जाता है, सुपाच्य हो जाता है और diabetes वाले व्यक्ति के लिए मुफीद बैठता है, तो उसको हमने लेना चाहिए।
हम्म।
जैसे ही अगर आप जो है चावल हैं, चावल को भी अगर आप रख के लेंगे तो उसको यूज करना चाहिए। इसके अलावा मोटापे में भी लिखा हुआ है कि अगर आप अन्न को जो है आप भून लेते हैं तो भून के बहुत अच्छा सुपाच्य हो जाता है, चाहे वो दलिया हो चाहे वो बाजरा हो या गेहूं हो, उसको अगर आप जो है भून के प्रयोग करते हैं तो और हल्का और लघु हो जाता है।
सर नया अन्नपान आपने कहा कि खाने जो भोजन को कुछ टाइम तक रखे अन्न को, तो सर आ, नया भोजन अन्न नहीं खाना चाहिए।
होल्ड करें।
अब कोई इंसान, ज़्यादातर लोगों के लिए तो नया अन्न वही है जो वो मार्केट से खरीद के ला रहे हैं, तो यहाँ पे नया अन्न और पुराना अन्न क्या हो सकता है, उसे आप एक बार अगर एक्सप्लेन करें तो।
जी जी जी।
एक्चुअली नया नया अन्न और पुराना अन्न तो यही है कि पहले के ज़माने में लोग अपना खुद ही सेल्फ करके आटे को, गेहूं को क्लीन करते थे।
हम्म।
वो परंपरा पहले थी, अब लुप्त होती जा रही है क्योंकि आज रेडी टू यूज जो है आटा मार्केट में अवेलेबल है।
हम्म। हम्म।
समहाउ हमारे पास समय का अभाव है तो हम उसको ऑप्ट कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। लेकिन अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने अन्न को परचेज करें, उसको प्रॉपर क्लीन करें। इससे ये फ़ायदा रहेगा कि जितने भी पेस्टिसाइड वगैरह के जो छिड़काव हैं, जिनसे जो केमिकली जो अफेक्टेड है, वो उससे आप बचोगे। और इनडायरेक्टली जो साइड इफ़ेक्ट हैं इनके खरपतवार कीटनाशक, इनसे बचेंगे। और हमें एक सुपाच्य और अच्छे अन्न के लिए हम ग्रेडिंग क्लीनिंग करके उसको प्रयोग कर सकते हैं। तो हमें दो तरफा लाभ इससे होने वाला है।
हम्म।
थोड़ी सी तकलीफ बढ़ेगी, लेकिन जो मार्केट से जो आप पिसा हुआ लेते हैं उससे कुछ सस्ता भी पड़ेगा। मतलब आर्थिक रूप से भी सही है, शारीरिक रूप से भी सही है, और एक तरह से नीट एंड क्लीन और बॉडी के लिए हाईली ज़रूरत ज़रूरत है ऐसे काम को करने की, उसको हमने करना चाहिए।
सर जैसा आपने बताया कि डेयरी प्रोडक्ट से बचना है, विशेषकर दही से बचना है।
हम्म। दही से बचना है। चॉकलेट चॉकलेट जितने भी जो है हाई कैलोरी जंक फूड हैं, फास्ट फूड हैं, ये सब कहीं ना कहीं जो है हमें तकलीफ़ देते हैं।
हम्म।
और स्पेशली जितने भी तली हुई चीज़ें हैं, आपको एक बात और मज़े की बताऊं कि diabetes में फैट समस्या नहीं है।
हम्म।
समस्या क्या है, sugar जब जो है एक लेवल से ज़्यादा होती है तो insulin के रिसेप्टर जो है उसको एक्टिवेट होते हैं और insulin की जो सेल की परमेबिलिटी को insulin जो है बढ़ा देता है। सेल जो है, सेल के अंदर glucose इन हो जाता है तो ब्लड स्ट्रीम से वो ख़त्म हो जाता है।
हम्म।
तो ये एक बेसिक फिजियोलॉजी है। तो diabetes में क्या होता है कि insulin की कमी हो जाती है। insulin की कमी होने से वो glucose अंदर जा नहीं पाता है, ठीक है, तो वो ब्लड में रहता है तो सामने दिखता है।
हम्म।
लेकिन अगर वो glucose अगर चला भी जाए ज़्यादा तो जाके मोटापा कर देता है।
हम्म।
तो एक से बचते हैं दूसरे में फंस जाते हैं।
दूसरे में फंस जाते हैं।
तो एक तरह से मोटापा और diabetes सब इंटरलिंक हैं। तो इसका एक बेटर सॉल्यूशन ये है कि हम जब भी diabetes वाले मरीज़ हो, चाहे वो मोटापे वाले मरीज़ हों, इनमें जो है मेद ही दोष होता है विशेष रूप से। तो हमने कहीं ना कहीं भोजन को जो है उतना ही लेना है जितनी की बॉडी में ज़रूरत है।
हम्म।
अर्थात कितनी ज़रूरत है, तो सामान्य इंसान को 2000 से 2500 कैलोरी की, जो मेहनत का इंसान है उसको ढाई हज़ार से 3000 कैलोरी की, जो बच्चे हैं उन्हें 1500 से लेके 2000 कैलोरी की।
हम्म।
और अगर जो है आप फास्टिंग रख रहे हैं, आजकल जो है कई सारी इंटरमिटेंट फास्टिंग से लेके कई सारे और टेक्नोलॉजी आ रही हैं, ऐसे सुझाव आ रहे हैं, तो उसमें भी जो है कम से कम बस 500 कैलोरी की नीड है ड्यूरिंग फास्टिंग।
हम्म। हाँ।
तो अगर हम कैलोरी को कम लेंगे तो diabetes से कहीं ना कहीं दूर रहेंगे, मोटापे से दूर रहेंगे और स्वस्थ रहेंगे।
सर आपने जो बताया ना कि डेयरी प्रोडक्ट से बचना है, लेकिन डेयरी प्रोडक्ट में मट्ठा आता है और बहुत लोग कहते हैं कि मट्ठा हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है।
बिल्कुल। छाछ अलग है, छाछ जो है पाचन के लिए अच्छा होता है और उदर रोगों के लिए ठीक है, हमारी जठराग्नि को प्रदीप्त करता है।
हम्म।
तो दही स्रोतों को अभिसंधि अर्थात स्रोतों के मार्ग को और चैनल जो सूक्ष्म चैनल हैं, जो सर्कुलेशन के चैनल हैं, जो पोषण के चैनल हैं, अभिसंधि माने उसको ब्लॉक करता है।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए दही को अवॉइड करने के लिए बोला गया, छाछ को लिया जा सकता है, लेकिन वो भी दिन में ले सकते हैं।
और सर ये चीज़ें जी।
और उसमें जो है लवण इत्यादि, लवण भास्कर एक आयुर्वेद में चूर्ण है, उसको डाल के लिया जा सकता है। अगर वो नहीं है तो आप जो है सिंपल जीरे को भून के उसको प्रयोग कर सकते हैं, जीरे की आप जो है छौंक लगा के उसको प्रयोग कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा रहता है। उसमें धनिया डाल सकते हैं, उसमें पुदीना डाल सकते हैं।
सर जैसा आपने धनिया भी डाल सकते हैं। सर आपने बताया कि ये प्रोडक्ट नहीं लेना है, इनसे बचना है, बिल्कुल नहीं लेना है या कभी-कभी सेवन कर सकते हैं दही इन सारी चीज़ों का, बाकी फलों का?
देखिए, अमूमन है कि हमने अवॉइड करना चाहिए, लेकिन अब पता लगा आपने उस फोबिया में है और एक टेंशन क्रिएट कर रहे हैं, स्ट्रेस भी एक एग्रीवेटिंग फैक्टर है diabetes वालों के लिए।
हम्म। हम्म।
Diabetes वालों के लिए कई सारे रिस्क फैक्टर हैं, उसमें एक तनाव है, एक मद्यपान है, एक धूम्रपान है। तनाव जो है एक बहुत बड़ा फैक्टर है। तो आपने किसी बात की इतनी बहुत ज़्यादा फिक्र नहीं कर दी, क्योंकि चाहे आप रसगुल्ला खाएं या आप रोटी खाएं या चावल खाएं या सलाद खाएं, अल्टीमेट सब में कहीं ना कहीं कैलोरी आती है।
हम्म।
वो कैलोरी जो है यूज होती है, उसमें फाइबर जो है अलग काम करते हैं, जो glucose होता है वो अलग काम करता है। तो कहीं ना कहीं हमने उस इंटेक को रोकना है, या तो आप उसको रोक दें, कम यूज करें, या उसका दूसरा तरीका ये है, आपने चलो आपका मन कर रहा है आपने रसगुल्ला खा लिया तो आपने और चीज़ों की कैलोरी कट कर दी, और आपने वर्कआउट ज़्यादा कर दिया तो उसको ख़त्म कर सकते हैं।
हम्म।
तो ज़्यादा लेना तकलीफ़ नहीं है, जठराग्नि को प्रबल रखना और उसको पचा देना, वो अगर नहीं होगा तो वो शरीर के लिए लाइबिलिटी होगा, वो फिर glucose के रूप में आपके शरीर में जो है सर्कुलेट करेगा और एक लिमिट के बाद जाके वो ब्लड में आ जाएगा, और ब्लड के बाद भी एक लिमिट में जाके हमारी रीनल थ्रेशोल्ड है उसको क्रॉस करेगा, तो यूरिन में भी आपको sugar का पास होना शुरू हो जाता है, जिसको ग्लाइकोसूरिया भी कहते हैं।
हम्म, मतलब खा सब कुछ सकते हैं लेकिन मैनेजमेंट के साथ खाना है।
यस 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 ध्यान।
सर मैंने एक बार एक डॉक्टर से पूछा था और कुछ पेशेंट से भी पूछा, तो वो लोग कहते हैं कि diabetes के पेशेंट को नॉनवेज नहीं खाना चाहिए।
मैंने आपको यही बताया कि जितने भी देखिए तली हुई चीज़ें हैं, डायरेक्ट आप जो है देसी घी खा लें तो समस्या नहीं है, लेकिन समस्या वहाँ होती है जहाँ पे हम फैट को उबालते हैं, उसको जो है बॉईल करते हैं, जैसे पूड़ी बनाते हैं, पराठे बनाते हैं, तो बार बार वो एक तो रीहीट होता है तो वो अनसेचुरेशन में चला जाता है, वो जाके फिर हमारे कई सारे हार्ट अटैक, हाइपरटेंशन, बहुत सारे मेदो रोग, लिपिड डिसिमिया, बहुत सारे जो है कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करता है।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
तो इसीलिए तले हुए स्पाइसी चीज़ों को अवॉइड करा गया। जंक फूड फास्ट फूड में यही तो है, बाकी तो सब सामान चीज़ें हैं, सब्जी इत्यादि तो उनमें भी डालते हैं।
हम्म।
तो कोशिश ये करनी है कि हमने एज पॉसिबल हमने उनको जो है अवॉइड करना है, हाई हीटिंग को, फ्राइंग को अवॉइड करना है और जितना ज़्यादा है रॉ फॉर्म में हमने फूड को लेना है। तो इसीलिए जो है अगर आपकी जठराग्नि प्रबल नहीं है और अगर आप diabetes की तरफ अग्रसर हो रहे हैं तो जितने भी जो है हाई कैलोरी फूड हैं, फ्राइड फूड हैं, इनको जो है हमने अवॉइड करना चाहिए, सेडेंट्री लाइफ को अवॉइड करना चाहिए और वर्कआउट बढ़ाना चाहिए, जिससे कि हमारा जो है बॉडी स्वस्थ रहे, स्फूर्तिवान रहे और जो है ताजगी के साथ जो है व्यक्ति स्वस्थ होके रहे।
सर ऐसे कौन-कौन से, मतलब आपसे पूछना चाहूँगा विशेषकर ऐसे कौन-कौन से हमारे वेजिटेबल्स हैं, वेजिटेबल जूसेस हैं जो हमारे पैनक्रियाज को बूस्ट करने में मदद करते हैं?
एक सरमान जो diabetes के लिए है वो है करेला, नीम, जामुन, करेला।
हम्म।
फलों में अगर बात करें, जामुन से बेहतरीन कोई फल नहीं है और ये जो है जिस समय आता है उस समय शरीर में एसिडिटी, अम्लता बढ़ती है।
हम्म। हम्म।
बरसात के शुरुआत में जब ये आना शुरू होता है तो जामुन जो है बहुत ही बढ़िया है। और जामुन की और विशेषता है, जामुन, गुड़मार और विजयसार, इनके जो स्ट्रक्चर हैं वो इम्यूनोमिमेटिक कहलाते हैं, insulin के रिजेंबल स्ट्रक्चर हैं, insulin जैसी एक्टिविटीज़ को करते हैं, तो diabetes के लिए बहुत लाभकारक भी हैं। तो diabetes का जो, जो है अगर है तो आप जो है जामुन को खाएं और जामुन की गुठली को बचा के रख लें और उसका चूर्ण बना के प्रयोग कर सकते हैं। इसी तरह करेला, नित्य करेला लें तो करेला यद्यपि कड़वा होता है लेकिन जो है आपके लीवर के लिए और पैंक्रियाज के लिए बेहतरीन है। आप करेले की शेप को देखें, उसकी जो ऊपर के जो स्ट्रक्चर हैं, जो सरफेस स्ट्रक्चर है, वो हमारे लीवर से, पैंक्रियाज से जो है रिजेंबल होती है।
हम्म।
तो कुछ फलों की आकृति के हिसाब से भी कुल फल जो है कहते हैं कि वो फ़ायदा करते हैं, तो करेला वन ऑफ देम। इसी तरह जो है अब गर्मियाँ आ रही हैं तो उसमें खीरा है, ककड़ी है, जितनी भी कुकरबिटेसी के फैमिली के जैसे फ्रूट हैं, जैसे कि परवल है, जैसे कि लौकी है, इनका प्रयोग करें, टिंडे का प्रयोग करें और तुरई जो है बहुत बढ़िया रहती है।
हम्म।
और हमने बस अल्टीमेट बात यह है कि खाना कम खाएं, नपा तोला लें और कैलोरी का ध्यान रखें और कभी गलती से कहीं कुछ ज़्यादा हो जाए, कहीं कुछ ऊपर नीचे हो तो हम वर्कआउट करके उसको जो है ख़त्म कर दें, शरीर पर मतलब लाइबिलिटी ना रहे वो फूड।
हम्म। सर सबसे मुझे लगता है ये क्वेश्चन सर सबसे मेन होगा क्योंकि कई diabetes के पेशेंट इस क्वेश्चन को करते हैं, क्या diabetes का पेशेंट फास्टिंग कर सकता है या उसे करनी चाहिए?
फास्टिंग हमारे यहाँ तो फास्टिंग एक बहुत बड़ा कला रही है। हमारे यहाँ संशुद्धि में बताया गया चतुष्प्रकार संशुद्धि, पिपासा, मारुत, आतपे।
जी।
तो संशुद्धि में जो है उपवास को भी रखा गया और उपवास आज से नहीं सदियों से होता रहा।
हम्म।
उपासना और उपवास जो है दो हमारी एक शक्ति अर्जित करने के तरीके रहे हैं। तो बस इनमें यही है कि आपने इतना ध्यान रखना कि अगर आप कोई diabetes की अगर कोई एलोपैथिक कोई दवाई चल रही है तो कहीं ऐसा ना हो कि आपका जो है sugar लेवल बहुत डाउन है और आप कुछ खाना भी नहीं खा रहे हैं तो पता लगा आप ग्लाइसेमिक कोमा में चले जाएं या बेहोश हो जाएं।
हम्म।
तो इसीलिए जो है फास्टिंग हमने जो है मॉनिटर करके करनी है कि blood sugar का लेवल आपका ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में जो है फास्टिंग तो हमारी एक स्टाइल है, होनी चाहिए।
हम्म।
तो फास्टिंग के लिए भी मैंने आपको बताया कि कैलोरी अगर कम से कम 500 कैलोरी जानी चाहिए डेली, तो वो आपके जूसेस से जा सकती है, आपके दूध से जा सकती है, किसी भी तरह। दूध जो है diabetes वाले को मन, मलाई उतरा हुआ लेना चाहिए, टोन्ड मिल्क जिसे कहते हैं।
दूध तो मना ही है। हम्म। तो धन्यवाद सर आपका।
जी जी।